हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है, एंड तक देखना है, स्किप ज़रा सा भी नहीं करना है। इनकेस अगर आप स्किप कर देंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे, क्योंकि आज की जो वीडियो है बहुत amazing है। तो दोस्तों आज की वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, इनकेस अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा देना, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करे हमारी अपकमिंग वीडियो की और हमें मोटिवेशन मिला करे आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस बनाए ताकि हम। ओके दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो कंटिन्यू करते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में क्या होने वाला है, दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपके फ़ोन से कॉल से रिलेटेड कुछ सेटिंग्स के बारे में, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग्स होती हैं जिनको आप यूज़ नहीं करते हैं। ओके दोस्तों, तो इसके लिए हमें क्या करना है, सीधे अपने डायलर पे जाना है। जैसे ही डायलर पे जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको सेटिंग पे जाना होगा। सेटिंग पे जैसे ही आप जाएंगे दोस्तों, सेटिंग हर किसी के फ़ोन की होती है तो आपको वहाँ पे जाना है। एडवांस सेटिंग में चले जाना है आपको। ओके दोस्तों, ऐसी सेटिंग में जाना है। हो सकता है दोस्तों आपके फ़ोन में अलग तरीके से आ रही हो ये सेटिंग, मेरे फ़ोन में सेटिंग के अंदर एडवांस सेटिंग है। ओके दोस्तों, तो कुछ सेटिंग्स मैं बताने वाला हूँ जो कि बहुत ज़रूरी हैं और आपको जानना उनको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले दोस्तों सेटिंग आती है डायल पैड टच टोन्स। ये क्या होता है दोस्तों, जैसा कि इसका नाम ही बता रहा है डायल पैड, यानी कि जो की हम प्रेस करते हैं, नंबर जो हम प्रेस करते हैं किसी कॉन्टैक्ट को कॉल करने के लिए, उसके लिए टोन ज़्यादातर लोगों की ऑफ रहती है, लोगों को ऑन करना नहीं आता है, वो सेटिंग्स में ढूंढते रहते हैं, उन्हें नहीं मिलता है। तो आप डायरेक्ट यहाँ पे सेटिंग्स में जाके इसको ऑन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, अलग-अलग मॉडल में अलग-अलग तरीके की ट्यून मिल जाती है। जैसे कि मेरे में देख सकते हैं एक डिफ़ॉल्ट है और एक पियानो कीज़ है, तो आप चाहें तो जैसे चाहें वैसे सेलेक्ट कर सकते हैं। एम आई में इस तरीके से सेटिंग दे रखी है तो मैं इस तरीके से इसे यूज़ करता हूँ। ओके दोस्तों, सेटिंग नंबर वन। अब आते ही है second number, setting number two, quick dial. Quick dial क्या होता है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है एंड्रॉयड का। एंड्रॉयड में हर कोई प्रोवाइड कराता है, एंड्रॉयड में है ये। ओके दोस्तों, मोबाइल के हर मॉडल में ज़्यादातर में ये होता है क्विक डायल का, लेकिन आप इसे यूज़ करना नहीं जानते, नहीं जानते इसको यूज़ करना और ना ही बहुत लोग इसे यूज़ करते हैं। इसे मात्र फाइव परसेंट और थ्री टू फोर परसेंट इसे यूज़ करते हैं लोग, लेकिन ये बहुत ही amazing फीचर होता है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब इसे आप यूज़ कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों इसको यूज़ करने के लिए बहुत सिंपल सा फंडा है। आपको क्या करना है, इन नंबर्स पे क्लिक करना है। जैसे मैंने फाइव पे क्लिक किया, अब दोस्तों ये कॉन्टैक्ट्स कुछ आ रहे हैं दोस्तों, ठीक है। ये कॉन्टैक्ट्स मैंने यहाँ पे जो शो हो रहे हैं, मुझे इनमें से कोई एक कॉन्टैक्ट्स इसमें से सेलेक्ट करना है। चलिए मैं एक काम करता हूँ, एक सबसे ऊपर का कॉन्टैक्ट मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने सेलेक्ट किया वो फाइव पे जाके यहाँ पे प्लेस हो गया।
अब इन केस मुझे ये क्विक डायल का मतलब है यानी कि जल्द से जल्द कॉल हो जाए, तो इन केस मुझे इस बंदे को जब भी फ़ोन करना होगा तो मुझे क्या करना होगा, मैं डायलर पे आऊँगा दोस्तों। डायलर पे आने के बाद फाइव नंबर की की को प्रेस करके रखूँगा। जैसे ही मैंने प्रेस करके रखा इस पर कॉल हो गई। ओके दोस्तों, और ये क्विक डायल की होती है फंक्शनैलिटी, तो इस तरीके से इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। ओके दोस्तों, अब दोस्तों एक काम करते हैं, इसको अगर हमें बंद करना है तो यहाँ पे जाके इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे अपने आप आ जाएगा delete assign quick dial number, तो डिलीट कर दीजिएगा, दैट्स इट. ओके दोस्तों, ये था काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर। अब दोस्तों एक आता है रीडायल ऑटोमेटिकली। ओके दोस्तों, इसे बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं लेकिन यूज़ अच्छे तरीके से नहीं कर पाते हैं। आपको क्या करना है, रीडायल ऑटोमेटिकली क्या है, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है redial automatically if the line is busy. आप किसी बंदे को कॉल कर रहे हैं, ओके दोस्तों, उसका फ़ोन बिजी आता है, फ़ोन कट जाता है और आपको उसे इंपॉर्टेंट कॉल करनी है तो आपको बार बार उसे कॉल करना पड़ता है। तो आप क्या कर सकते हैं, इस सेटिंग को ऑन कर सकते हैं। अब इससे क्या होगा, आप किसी को भी फ़ोन करेंगे, इनकेस उसका नंबर बिजी आएगा तो ये उससे कॉन्टीन्यूसली कॉल करता रहेगा। ओके दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो यूज़ करके देखिएगा इन सारे फीचर्स को। ओके दोस्तों, अब दोस्तों बात करते हैं मिस्ड कॉल रिमाइंडर। ये क्या है, इसको भी बहुत सारे लोग यूज़ नहीं करते हैं, जो कि ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। मिस कॉल रिमाइंडर क्या है दोस्तों, आपका फ़ोन आपसे साइड रखा हुआ है, ओके दोस्तों, आप पे मिस कॉल आती है, आपको पता नहीं चलता है, लेकिन इसका काम क्या होगा दोस्तों, जैसे ही आप पे मिस कॉल आएगी उसके पाँच मिनट बाद या जितना भी इंटरवल आप यहाँ पे क्रिएट कर, जैसे एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, आपको ये रिमाइंडर देता रहेगा कि आपके पास मिस कॉल आई है, you can check this. Okay दोस्तों, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। चलिए सेटिंग नंबर पाँच की तरफ बढ़ते हैं। Vibrate when your call is answered. Okay दोस्तों, दोस्तों ये तो बहुत सिंपल सा फीचर है, बहुत सारे लोग यूज़ करते भी होंगे इसे वाइब्रेट, लेकिन फिर भी मैं इसके बारे में बता देता हूँ। दोस्तों जैसे ही आप कॉल उठाते हैं तो आपको कभी-कभी क्या होता है, पता नहीं चल पाता है कि आपका फ़ोन उठ गया है। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जाके इसे सेट कर सकते हैं कि वाइब्रेट होना चाहिए आपका फ़ोन नॉर्मल तरीके से, या फिर लाइट जलनी चाहिए, या फिर नोन कुछ नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से आप यहाँ पे जाके इसे सेटिंग को चेक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है जिसे बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं, फिर भी आप भी यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, नेक्स्ट है call waiting notification. Call waiting notification क्या है दोस्तों, जैसे कि आपके पास कोई कॉल है, आप कॉल पे बात कर रहे हैं, ओके दोस्तों, और आप पे एक और कॉल आ जाती है, तो दोस्तों उस केस में क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे तीन सेटिंग दे रखी हैं। प्ले नोटिफिकेशन साउंड कॉन्टीन्यूसली, आप पे नोटिफिकेशन का साउंड आएगा, देन ट्वाइस कर सकते हैं, या फिर आप साउंड एंड वाइब्रेट ट्वाइस कर सकते हैं। तो ये तीन सेटिंग है, जैसे ही आप पे आप बिजी हैं दोबारा कॉल आता है तो ये सारी सेटिंग आप अपने अनुसार यूज़ कर सकते हैं।
एक आती है क्विक रिस्पॉन्स। क्विक रिस्पॉन्स ये तो बहुत सारे लोग आपने देखा होगा दोस्तों, कुछ लोगों को ये हो सकता है नहीं पता हो। कुछ लोगों पे आप जब कॉल करते हैं तो उनका डायरेक्ट मैसेज आ जाता है call me later, can't talk right now, फलाना ठिकाना, बिजी इन मीटिंग। तो ये चीज़ आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको एक बटन शो करना होगा, यानी कि जैसे ही मैं इसे बंद कर दूंगा तो कुछ काम नहीं करेगा, जैसे ही मेरे ये चालू है। अब क्या होगा दोस्तों, मेरे पे जब भी कोई कॉल आएगा मेरे पे तीन बटन आएंगे, एक कॉल पिक करने का, एक कॉल कट करने का, एक क्विक रिस्पॉन्स का। क्विक रिस्पॉन्स में मैं जैसे ही स्लाइड करूँगा, क्विक रिस्पॉन्स पे जैसे ही क्लिक करूँगा, वहाँ मुझे चार ऑप्शन ये वाले दिखाई दे जाएंगे, can't talk right now, call me later, I will call you right back, I will call you later और can't talk now WhatsApp WhatsApp. Okay दोस्तों, तो इस तरीके से मैं कुछ भी उनको किसी भी एक चीज़ पे क्लिक करूँगा उस बंदे के पास ये मैसेज पहुंच जाएगा। तो ये क्विक रिस्पॉन्स है। अब आपको समझ में आ गया होगा ये सेटिंग्स जो मैंने आपको बताई हैं कितनी इंपॉर्टेंट है। ओके दोस्तों, अगर आपको इनमें से कोई भी सेटिंग पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।